Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट थ्री, ठीक है, जो कि आपका ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। Botany है आपका, ठीक है, क्या है आपका Botany, और यूनिट आपका थर्ड, ठीक है। इससे पहले हमने एक और दो, ठीक है, एक और दो यूनिट का जो भी आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, उनको हमने पढ़ लिया है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सबको हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया, पढ़ लिया। आज हम बात करेंगे यूनिट थ्री की, ठीक है। तो इसमें जितने भी आपके क्वेश्चन होंगे यूनिट थर्ड में, ठीक है, लगभग थर्टी फोर्टी के आसपास हम डिस्कस करेंगे, तो उनको सबको आपको एक एक करके देखना है, ठीक है, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है, सभी को एक एक करके देखना है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा नग्न बीजी है, ठीक है, कैसा है, नग्न बीजी, ठीक है। बीज तो होंगे लेकिन उनका जो बीज होगा, ठीक है, क्या होगा, जो बीज होगा वो किसी से ढका हुआ नहीं होगा, ठीक है। कैसा होगा, जो बीज होते वो ढके हुए नहीं होते, उन्हें कहते हैं नग्न बीजी, ठीक है। तो ऐसा कौन सा है जो नग्न बीजी नहीं है, ठीक है, यानी कि जिन पर बीज आते हैं लेकिन नग्न नहीं होते, वो फल के अंदर ढके रहते हैं। तो इनमें से क्या हो जाएगा आपका आंसर, क्या राइनिया है, या आपका पाइनस है, या साइकस है, या आपका इफेड्रा है, इनमें से कोई एक ऐसा है जो कैसा है, नग्न बीजी नहीं है, ठीक है। आंसर कीजिए क्या हो जाएगा आपका। चलिए फर्स्ट का राइनिया, ठीक है, क्या हो जाएगा, ए आपका आंसर हो जाएगा राइनिया, ठीक है। तो राइनिया क्या है आपका, एक नग्न बीजी नहीं है, ठीक है, बीज आता है लेकिन इसमें फल के अंदर बीज रहता है, ठीक है। दूसरा, जिम्नोस्पर्म की जाइलम में नहीं पाई जाती है, तो इनमें से कौन सा है जो जिम्नोस्पर्म की जाइलम में नहीं पाई जाती, क्या ट्रैकिड्स नहीं पाए जाते हैं, जाइलम पैरेन्काइमा नहीं पाए जाते हैं, जाइलम फाइबर नहीं पाए जाते, या वेसल्स नहीं पाए जाते हैं। तो चारों में से कोई एक, ठीक है, आप आंसर कीजिए आपने कौन सा सही लग रहा है जो है आपके हिसाब से, ठीक है। चलिए तो आंसर हो जाएगा दा, ठीक है। तो ये जो है आपकी वेसल्स, ये आपके जिम्नोस्पर्म की जाइलम में नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। ट्रैकिया आपके पाए जाते हैं, जाइलम फाइबर पाए जाते हैं और आपके जाइलम पैरेन्काइमा पाए जाते हैं, लेकिन वेसल्स आपका नहीं पाया जाता है, ठीक है। किसमें, जिम्नोस्पर्म की जाइलम में, ठीक है, जाइलम। थर्ड कह रहा साइकस में परागण किसके द्वारा होता है, ठीक है, क्या होता है भाई, साइकस में परागण किसके द्वारा होता है, ठीक है। परागण यानी कि जो आपके नर युग्मक होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, अगर हम बात करें परागकण की, ठीक है, परागकण जो कि आपके पराग कोश में रहते हैं, ठीक है, पराग कोश में आपके क्या पाए जाते हैं, परागकण, ठीक है। इनकी अगर हम बात करें तो इनका कहाँ तक पहुंचना, वर्तिकाग्र तक पहुंचना, कहाँ तक, ये आपका क्या है, वर्तिकाग्र।
वर्तिकाग्र तक पहुंचना किसका, पराग कणों का, ठीक है। तो यही क्या कहलाता है आपका, परागण कहलाता है, ठीक है। पराग कणों का किसी भी माध्यम द्वारा वर्तिकाग्र तक पहुंचना क्या कहलाता है आपका, परागण कहलाता है। तो कह रहा है ये साइकस में किसके द्वारा होता है, क्या जल द्वारा होता है, या हवा द्वारा होता है, चींटी द्वारा होता है, या चमगादड़ चमगादड़ द्वारा होता है, ठीक है। तो जो आपका साइकस है ये उच्च किस्म का पौधा है, ठीक है। तो इनमें जो आपका परागण होता है वो किसके द्वारा होगा भाई, हवा के द्वारा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बी सही हो जाएगा, ठीक है। थर्ड फोर्थ कह रहा है नील हरित शैवाल पाए जाते हैं, ठीक है। नील हरित शैवाल आपके किसमें पाए जाते हैं ये आपको बताना है। क्या रिक्सिया के सूखाए में पाए जाते हैं, सूखा है जैसे थैलस कहते हैं, ठीक है, थैलस। दूसरा है मर्केंसिया के सूखाए में पाए जाते हैं, या साइकस की जड़ में पाए जाते हैं, या पाइनस के तने में पाए जाते हैं, कोई एक, ठीक है। आप आंसर कीजिए फोर्थ का क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो अगर हम बात करें जो नीले हरे शैवाल होते हैं वो आपके किस में पाए जाते हैं, साइकस की जड़ में पाए जाते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सा, ठीक है, साइकस की जड़ में नीले हरे शैवाल आपके पाए जाते हैं। नेक्स्ट, जिम्नोस्पर्म में फल नहीं पाए जाते हैं क्योंकि जो आपके जिम्नोस्पर्म होते हैं उनमें फल नहीं पाए जाते हैं, क्यों, क्या कारण है ये बताना है कि इनमें बीज नहीं पाए जाते हैं, कह रहा परागण नहीं होता है, या आर ओवरी नहीं पाई जाती है, उपरोक्त सभी। तो इनमें से कुछ एक ऐसा कारण है जिसके कारण जो है जिम्नोस्पर्म में फल नहीं पाए जाते हैं, ठीक है, फल नहीं पाए जाते हैं क्यों, तो आंसर कीजिए इनमें क्या होता है, ठीक है। चलिए फिफ्थ का आंसर क्या आ रहा है आपका, फिफ्थ का आंसर, ठीक है। तो भाई इनमें ओवरी आपकी नहीं पाई जाती, ठीक है, इनमें क्या नहीं पाया जाता आपका, ओवरी नहीं पाई जाती, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। इनमें बीज नहीं पाए जाते, ये गलत है, परागण नहीं होता है, तो बीज और परागण, ठीक है, बीज भी पाए जाते हैं, परागण भी होता है, लेकिन क्या होता है इनमें भैया ओवरी नहीं पाई जाती है, ठीक है, इसलिए इनमें फल नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, सा हो जाएगा फिफ्थ का। सिक्स कह रहा है जिम्नोस्पर्म में, ओ नो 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 गलत, जिम्नोस्पर्म में एंडोस्पर्म बनता है, जो जिम्नोस्पर्म होते हैं आपके, इनमें एंडोस्पर्म बनता है, निषेचन से पहले बनता है, या निषेचन के समय बनता है, या निषेचन के बाद बनता है, या कभी नहीं बनता है, ठीक है। तो इनमें से आपको बताना है कि जो एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है किसमें, जिम्नोस्पर्म में, वो कब होता है, निषेचन से पहले, निषेचन के समय, या निषेचन के बाद, ठीक है। चलिए कोई एक ठीक है, आप आंसर कीजिए कौन सा हो जाएगा। सिक्स का आपका आंसर क्या हो जाएगा, तो इनमें क्या होता है भाई, निषेचन से पहले, ठीक है, जो आपका अंडोस्पर्म होता है, एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है वो कब होगा, निषेचन से पहले, ठीक है, यानी कि फर्टिलाइजेशन से पहले की कहानी है, ठीक है। ये क्या होगा आपका, नर जननांग, दूसरा क्या होगा आपका मादा जननांग, ठीक है। तो इनका एक का क्या होगा आपका परागकण, दूसरे का क्या होगा आपका वर्तिका, ठीक है। तो इनमें जब अंदर जाके, ठीक है, किसमें, जब अंदर जाके अंडाशय में जब इनमें निषेचन होगा, ठीक है, तो निषेचन से पहले क्या हो जाएगा, इनमें एंडोस्पर्म का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। सिक्स का सेवन कह रहा है सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है, ठीक है। क्या साइकस रिवोल्यूटा है, या आपका जैमिया पिग्मिया है, या आपका पाइनस इंसुलेरिस है, या आपका जिंगो बिलोबा है, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ऑप्शन है जो किसको प्रदर्शित कर रहा है, सबसे छोटे जिम्नोस्पर्म को बताएगा, ठीक है। तो चलिए आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा सेवंथ का, ठीक है, सेवंथ का सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म आपका क्या है, ठीक है। चलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है, जैमिया पिग्मिया। ये क्या है आपका सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है। क्या है, जैमिया पिग्मिया सबसे छोटा जिम्नोस्पर्म है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है साइकस की पत्तियों में, इसमें साइकस की पत्तियों में पाया जाने वाला ट्रांसफ्यूजन ऊतक का कार्य है, ठीक है। साइकस की पत्तियों में एक ऊतक पाया जाता है जिसका नाम क्या है, ट्रांसफ्यूजन। कार्य क्या है उसका ये बताना है, क्या मैकेनिकल कार्य करता है, या आपका फोटोसिंथेटिक कार्य करता है, या कंडक्शन का कार्य करता है, या आपका स्टोरेजेस का कार्य करता है, ठीक है। तो चलिए आंसर कीजिए कि जो आपका ट्रांसफ्यूजन नामक ऊतक होता है साइकस की पत्तियों में क्या काम करता है, ठीक है। अर्थ का आपका आंसर क्या हो जाएगा, चलिए बात करें अगर हम ट्रांसफ्यूजन की, तो ये कंडक्शन का काम करता है, ठीक है। किसका काम करता है, चालन का काम करता है, ठीक है, कंडक्शन का काम करता है आपका ट्रांसफ्यूजन ऊतक, ठीक है, याद रहेगा ना साइकस में। नेक्स्ट कह रहा है साइकस का स्पर्म है, ठीक है, साइकस का स्पर्म है कौन सा है, बहुत बड़ा जिसमें सर्पाकार सीलिया पाए जाते हैं, बहुत छोटा सीलिया रहित, बड़ा पर सीलिया रहित, कोई नहीं। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जो साइकस का स्पर्म है, ठीक है। तो ये कुछ साइकस के स्पर्म के मतलब करेक्टर दे रखे हैं। कह रहा बहुत बड़ा होता है लेकिन उसमें क्या होते हैं, सर्पिलाकार सीलिया होते हैं, छोटा होता है लेकिन सीलिया रहित, ठीक है, बड़ा होता है लेकिन सीलिया रहित, इनमें से कोई नहीं। तो एक ऐसा है जो क्या बताता है, साइकस के स्पर्म को बता रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आपका आंसर क्या हो जाएगा, चलिए ठीक, आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है। स्पर्म जो होता है आपका बहुत बड़ा होता है, सर्पिलाकार सीलिया पाए जाते हैं, ठीक है। कैसे पाए जाते हैं, कुछ इस तरह के आपके सीलिया जो है पाए जाते हैं, ठीक है, सर्पिलाकार, ठीक। तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा आपका ए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है, क्या कह रहा है, साइकस के तने में पाई जाती है, ठीक है। तो साइकस के तने में पाई जाती है, क्या पाई जाती है, तो आपका हो जाएगा पॉलीजाइलिक कंडक्शन कंडीशन, और आपका रेजिन कैनाल, या आपका है क्या है पिक्नोजाइलिक कंडीशन, या आपका है ड्वार्फ शूट। तो इनमें से कोई एक सही है जो साइकस के तने में पाई जाती है, कौन सी पाई जाती है, ए बी सी या डी, ठीक है, आ बा सा दा, ठीक है। आंसर कीजिए टेन का क्या हो जाएगा, चलिए।
आ, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका आ, पॉलीजाइलिक क्या है कंडीशन, ठीक है, क्या है आपका पॉलीजाइलिक कंडीशन, यानी कि बहुजालिक, ठीक है, कैसे होते हैं आपके ये बहुजाइलिक, ठीक है, क्या होता है इसमें बहुजाइलिक कंडीशन पाई जाती है, किसमें, साइकस के तने में, ठीक है, यानी कि बहुत सारे जाइलक, जाइलम इसमें पाए जाते हैं, ठीक है। इलेवन कह रहा है किस जिम्नोस्पर्म में मादा शंकु का निर्माण नहीं होता है? इनमें से कोई एक ऐसा आपका जिम्नोस्पर्म है जिनमें मादा शंकु का निर्माण नहीं होता है, ठीक है, फीमेल कोन का फॉर्मेशन जो है नहीं होता है, फीमेल कोन, फीमेल कोन नहीं बनता है। इफेड्रा एसपी, ये जो एसपी है ये क्या है, इनकी प्रजाति है, और आपका जेनेट, जिनेटम एसपी, साइकस एसपी और पाइनस एसपी, ठीक है, तो इनमें से कोई एक ऐसा जिम्नोस्पर्म है जिनमें आपका मादा शंकु नहीं बनता है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा इलेवंथ का, ठीक है। चलिए तो साइकस की अगर हम बात करें, किसकी, साइकस एसपी की अगर हम बात करें तो इसमें जो है मादा शंकु का निर्माण नहीं होता, किसमें, साइकस, और ये ध्यान रखना है आपको एसपी क्या है, इसकी जाति का नाम है, इसी में नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कह रहा साइकस की कैरिलॉइड जड़ों में पाए जाने वाले शैवाल का नाम है, ठीक है। साइकस की जड़ों में जो आपका कैरेलॉइड नामक आपका जड़ों में क्या पाया जाता है, शैवाल पाया जाता है, उसका आपको क्या करना है, नाम बताना है, ठीक है। साइकस की कैरोलाइड जड़ों में पाए जाने वाले शैवाल का नाम क्या हो जाएगा, क्या बालवॉक्स ग्लोवेटर हो जाएगा, या आपका नास्टॉक साइनेडी हो जाएगा, या आपका क्लेमाइडोमोनास मीडिया हो जाएगा, या आपका एक्टोकार्पस सिलिक्यूलस हो जाएगा, ठीक है, एक्टोकार्पस सिलिक्यूलसस हो जाएगा। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जो साइकस की, साइकस की कैरिलाइड जड़ों में पाया जाने वाला शैवाल है, इनके नाम दे रखे हैं। चलिए आंसर कीजिए ट्वेल्व का क्या हो जाएगा आपका, चलिए नॉस्टॉक क्या हो जाएगा, बी, ठीक है, बा नॉस्टॉक साइन, नॉस्टॉक साइकेडी, ठीक है, नॉस्टॉक साइकेडी आपका क्या है, एक प्रकार का शैवाल है, ठीक है, क्या है आपका शैवाल है, जो कहाँ पाया जाता है आपका कैरिलाइड जड़ों में, किसकी, साइकस की कैरिलाइड जड़ों में पाया जाता है, ठीक है, नॉस्टॉक याद रहेगा ना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा ट्रांसफ्यूजन ऊतक तथा द्विप्रकारीय जाइलम होता है। ट्रांसफ्यूजन ऊतक तथा द्विप्रकारीय शालक आपका किसमें होता है, साइकस एसपी में, पाइनस एसपी में, या जिनेटम एसपी में, या इफेड्रा एसपी में। तो इनमें से कौन सा है जिसमें आपका ट्रांसफ्यूजन ऊतक और आपका क्या कह रहा है द्विप्रकारीय जालम पाया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर इनमें से कौन सा हो जाएगा, चलिए।
आंसर हो जाएगा आपका साइकस एसपी, ठीक है। किसमें हो जाएगा आपका? साइकस एसपी में, ठीक है। किसमें हो जाएगा? Cycas SP. ये सभी हम टेरिडोफाइटा पढ़ रहे हैं, ठीक है। क्या पढ़ रहे हैं? टेरिडोफाइटा के सदस्यों की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है किस जिम्नोस्पर्म को जीवित जीवाश्म कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या कहा जाता है? जीवित जीवाश्म कहा जाता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा जिम्नोस्पर्म है? क्या टैक्सस एसपी होता है, साइकस एसपी है, पाइनस एसपी है, या आपका इफेड्रा है, ठीक है। कोई एक आपका क्या है, लिविंग फॉजिल फॉजिल है या जीवित जीवाश्म है, उसका नाम बताना है, ठीक है। आंसर कीजिए 14 का क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था अभी? साइकस, ठीक है। क्या? साइकस एसपी किसकी तरह काम करता है? जीवित जीवाश्म को बताता है, ठीक है। तो साइकस एसपी क्या है आपका? एक जीवित जीवाश्म जिम्नोस्पर्म है, ठीक है, जीवित जीवाश्म जिम्नोस्पर्म। तो बी आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से कौन सा पौधा जीवित जीवाश्म कहलाता है? अभी ऊपर पढ़ा था, तो क्या पाइनस कहलाता है, इफेड्रा कहलाता है, साइकस कहलाता है या एनओटी कहलाता है, ठीक है, नन ऑफ the. तो आंसर कीजिए क्या हो जाएगा आपका 15 का, ठीक है। 15 का अभी हमने पढ़ा था जीवित जीवाश्म क्या होता है? साइकस। तो ये भी क्या हो जाएगा आपका? साइकस हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर दो तीन साइकस दे रखे होते और उनकी जो है स्पीसीज बाद में कुछ और लिखी होती तो हमें क्या लगाना होता? साइकस एसपी, ठीक है। तो जो कि आपका क्या है, एक जीवित जीवाश्म का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है साइकस का तना होता है, ठीक है। किसका तना? साइकस का तना होता है। 16 कैसा होता है ये बताना है। क्या मोनोजाइलिक होता है या आपका पिक्नोजाइलिक होता है या आपका हार्ट जाइलिक होता, हार्टवुड होता है या आपका पोरस वुड होता है, ठीक है। तो ये आपको बताना है जो आपका साइकस का तना होता है कैसा होता है। चलिए लॉन्ग आंसर टाइप में आपने ये सब पढ़ा होगा, ठीक है। लॉन्ग आंसर टाइप में ये सब हमने डिस्कस किया है, कहीं ना कहीं ये लॉन्ग आंसर टाइप और शॉर्ट क्वेश्चन से ही रिलेटेड है आपके ये, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर 16 का क्या हो जाएगा। तो ये जो आपका होता है तना कैसा होता है? मोनोजाइलिक होता है। कैसा होता है आपका? मोनोजाइलिक या एक जाइलिक होता है, ठीक है। यानी कि जाइलम की कंडीशन कितनी होगी? एक। निम्नलिखित में से किसे सागो पाम कहा जाता है? ठीक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है? सागो पाम किसको कहा जाता है? साइकस रिवोल्यूटा को कहा जाता है, या साइकस आपका पेक्टिनेटा को कहा जाता है, या साइकस आपका सर्सिनेलिस को कहा जाता है, या साइकस मीडिया को कहा जाता है, ठीक है। कोई एक ऐसा है जो सागो पाम के नाम से भी जाना जाता है, तो उसका आपको आंसर बताना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर क्या हो जाएगा? आंसर कीजिए। तो आपका साइकस रिवोल्यूटा क्या हो जाता है आपका? साइकस रिवोल्यूटा क्या होता है? सागो पाम के नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है। आंसर ए हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 17 का, ठीक है। 18 की अगर हम बात करें तो कह रहा है मोनोजाइलिक वुड पाई जाती है, ठीक है। मोनोजाइलिक आपकी वुड किसमें पाई जाती है ये बताना है। क्या साइकस में पाई जाती है या पाइनस में पाई जाती है या इफेड्रा में पाई जाती है या जिनेटम में पाई जाती है? तो इनमें से कोई एक ऐसा है जिसमें मोनोजाइलिक वुड आपकी पाई जाती है, वो कौन सा हो जाएगा, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर 18 का क्या हो जाएगा। तो साइकस क्या है? साइकस आपका एक ऐसा टेरिडोफाइट है जिसमें आपका मोनोजाइलिक वुड पाई जाती है, ठीक है। क्या पाया जाता है? मोनोजाइलिक वुड पाई जाती है। मादा शंकु नहीं बनते, अभी पढ़ा था कि ऐसा कौन सा आपका एक पौधा है जिसमें आपका मादा शंकु का फॉर्मेशन नहीं होता है, तो आपको बताना है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था इससे पहले, ठीक है। तो बताना है कि मादा शंकु किसमें नहीं बनते, क्या पाइनस में नहीं बनते हैं या इफेड्रा में नहीं बनते हैं या साइकस में नहीं बनते या आपके जिनेटम में नहीं बनते हैं। तो कोई एक ऐसा है जिसमें आपका क्या नहीं बनता है, मादा शंकु फीमेल कोन का फॉर्मेशन नहीं होता है, किसमें बताइए, ए आ बा सा और दा, ठीक है। आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर 19 का क्या हो जाएगा। चलिए साइकस, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका सा, क्या है साइकस, ठीक है, क्या है आपका साइकस। इसमें आपका फीमेल कोन या मादा शंकु का फॉर्मेशन नहीं होता है, ठीक है, किसमें, साइकस में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20, मादा शंकु का निर्माण किस जिम्नोस्पर्म में नहीं होता है, फिर से आ गया, ठीक है। किस जिम्नोस्पर्म में मादा शंकु का फॉर्मेशन या निर्माण नहीं होता है, क्या पाइनस में नहीं होता है, साइकस में नहीं होता है, जिनेटम में नहीं होता है, इफेड्रा में नहीं होता है, तो किसमें नहीं हो रहा है, ठीक है। जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर 19 में पढ़ा था, ठीक है, तो क्या हो जाएगा अभी साइकस, ठीक है, इसका बा आंसर जो है सही हो जाएगा। साइकस में क्या नहीं होता है, फीमेल कोन या मादा शंकु का निर्माण नहीं होता है, ठीक है, जो कि आपका एक प्रकार का क्या है, जिम्नोस्पर्म है। क्या साइकस क्या है आपका, जिम्नोस्पर्म है, ठीक है, जिम्नोस्पर्म है, ठीक। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कह रहा है, पॉलीजाइलिक, ठीक है, पॉलीजाइलिक अवस्था का निर्माण, पॉलीजाइलिक अवस्था का निर्माण कई कैम्बियम वलयों के बनने से तथा द्वितीयक वैस्कुलर बंडलों की वलयों के निर्माण से होता है। किसका, भाई जो आपका पॉलीजाइलिक अवस्था है, ठीक है, या पॉलीजाइलिक कंडीशन है, इसका निर्माण कब होता है, कई कैम्बियम बलों से, ठीक है। इसमें बहुत सारी आपकी कैम्बियम की वलें देखने को मिल जाएंगी या रिंग देखने को आपको मिल जाएंगी, ठीक है, रिंग्स किसकी होंगी ये, कैम्बियम की, कैम्बियम की। और कह रहा है द्वितीयक वैस्कुलर बंडलों की वलयों के निर्माण से होता है, तो क्या इफेड्रा में होता है, साइकस में होता है, पाइनस में होता है या आपका इक्विसेटम में होता है, ठीक है। तो 21 का आंसर आपको करना है, इनमें से कौन सा हो जाएगा जिसमें आपका पॉलीजाइलिक अवस्था का निर्माण होता है, ठीक है। किससे होता है बता दिया है, कई कैम्बियम की वलय होंगी और क्या होगा, द्वितीयक वैस्कुलर बंडल होगा, ठीक है, उनकी लेयर होंगी। चलिए 21, तो क्या है आपका साइकस, ठीक है, क्या है साइकस आपका एक ऐसा जिम्नोस्पर्म है जिनमें क्या बनता है भाई, जिनमें आपका पॉलीजाइलिक की अवस्था या पॉलीजाइलिक कंडीशन पाई जाती है, ठीक है, किसमें, साइकस में। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है मीजार्क वैस्कुलर बंडल पाए जाते हैं, कौन से, मीजार्क वैस्कुलर बंडल किसमें पाए जाते हैं, क्या साइकस की पत्तियों में पाए जाते हैं, पाइनस नीडल में पाए जाते हैं, या इफेड्रा के तने में पाए जाते हैं, या उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो कोई एक ऐसा है जिसमें क्या होता है, मीजार्क वैस्कुलर बंडल पाए जाते हैं, ठीक है। तो आंसर कीजिए आबा सादा में से कौन सा हो जाएगा आपका, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22, तो ये आपके साइकस की पत्तियों में जो है पाए जाते हैं, ठीक है, किसकी पत्तियों में, साइकस की। आंसर क्या हो जाएगा आपका ए, ठीक है, मीजार्क वैस्कुलर बंडल साइकस की पत्तियों में पाए जाते हैं, ठीक है, साइकस की। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है साइकस की कैरोलाइड जड़ें होती हैं, साइकस की जो जड़ें होती हैं कैरोलाइड, ठीक है, कैसी होती हैं कि आपका फोटोट्रॉफिक होती हैं, या आपका एपोजियोट्रॉपिक होती हैं, या आपका जियोट्रॉपिक होती हैं, या आपका साइक्लोट्रॉपिक होती हैं, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ठीक है जो कि आपका किसको बता देगा, साइकस की कैरोलाइड जड़ों के बारे में बताएगा कि कैसी होती हैं। क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर क्या हो जाएगा आपके हिसाब से, ठीक है, बताइए। ठीक, तो आपका आंसर हो जाएगा बा, ठीक है। इनकी जो जड़ें होती हैं वो कैसी होती हैं, एपोजियोट्रॉपिक, ठीक है, कैसी होती हैं, एपोजियोट्रॉपिक जड़ें होती हैं आपके किसकी, साइकस की कैरोलाइड जड़ें, ठीक है, कैसी होती हैं, एपोजियोट्रॉपिक, बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24, जिम्नोस्पर्म में मादा युग्मकोद्भिद को कहते हैं, जो आपका फीमेल गैमेटोफाइट होता है उसको क्या कहते हैं जिम्नोस्पर्म में, ये बताना है। क्या आर्किगोनियम कहते हैं, या एंडोस्पर्म कहते हैं, या एंथेरिडियम कहते हैं, या आपका एम्ब्रियो कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर आपका क्या हो जाएगा बताइए। तो इनको एंडोस्पर्म कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं आपका, एंडोस्पर्म कहते हैं, ठीक है। मादा युग्मकोद्भिद को क्या कहते हैं, एंडोस्पर्म, किसमें कहते हैं, जिम्नोस्पर्म में, ठीक है। जिम्नोस्पर्म में जो आपका मादा युग्मकोद्भिद होता है, ठीक है, या मादा बीजाणुभिद मादा बीजाणुद्भिद होता है उसे क्या कहते हैं हम, एंडोस्पर्म कहते हैं, ठीक है, युग्मक को। क्वेश्चन नंबर 25, साइकस का सामान्य नाम है, साइकस को और किस नाम से जाना जाता है, क्या हॉस्टल के नाम से जाना जाता है, क्लब मॉस के नाम से जाना जाता है, सागो पाम के नाम से जाना जाता है, या नन ऑफ these, ठीक है। तो कोई एक ऐसा है जिसको साइकस का सामान्य नाम दे रखा है, ठीक है, इनमें से कौन सा है वो आपको बताना है। 25 का क्या हो जाएगा, सागो पाम कहते हैं इसको, क्या कहते हैं भाई, सागो पाम दूसरा नाम है किसका आपका, साइकस का, ठीक है। क्या है साइकस का अन्य नाम क्या है, सागो पाम, इस नाम से भी हम साइकस को जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 26, कह रहा है किसमें, किसमें बीज पर मांसल ब्रैक्ट पाए जाते हैं? किस पर? बीज पर क्या पाए जाते हैं आपके? मांसल ब्रैक्ट पाए जाते हैं। साइकस हो गया या पाइनस हो गया या फेड्रा हो गया या ऑल ऑफ these, ठीक है। तो इनमें से या तो सभी हैं या कोई एक ऐसा है जिसमें आपका क्या होता है, बीज पर मांसल ब्रैक्ट पाए जाते हैं, वो आपको बताना है, ठीक है। क्या होगा आपका आंसर कीजिए 26 का, ठीक है। क्या हो जाएगा 26 का आंसर आपका इफेड्रा हो जाएगा, ठीक है। क्या है आपका? इफेड्रा, ठीक है। इफेड्रा आपका एक ऐसा है जिसमें बीज पर क्या पाए जाते हैं, मांसल ब्रैक्ट आपके पाए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27, पाइनस के ओव्यूल होते हैं, ठीक है। किसके? जो आपका पाइनस है इसके ओव्यूल्स कैसे होते हैं? कि आपके यूनिटिगमेट यूनिटैगमिक होते हैं या आपके वाइटैगमिक होते हैं या ट्राइटैगमिक होते हैं या आपके एटी एटेगमिक होते हैं, ठीक है। एटेगमिक, ट्राइटेगमिक, बाइटेगमिक और यूनिटेगमिक, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जिसमें पाइनस के ओव्यूल्स होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं वो आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर क्या हो जाएगा? चलिए, तो ये जो आपके ओव्यूल्स होते हैं साइकस में, ये कैसे होते हैं आपके? यूनिटैगमिक होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? यूनिटैगमिक होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 27 का आपका ए हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है पाइनस के ओव्यूल्स में एंडोस्पर्म होता है, कैसा होता है? ट्रिप्लाइड होता है, हैप्लाइड होता है, टेट्राइड होता है या आपका डिप्लाइड होता है, ठीक है। कैसा होता है? Haploid, triploid, haploid, tetrad, tetraploid और आपका डिप्लॉयड। तो इनमें से कोई एक ऐसा है जो पाइनस के ओव्यूल्स के एंडोस्पर्म होता है, ठीक है। पाइनस में जो ओव्यूल्स होता है उसका एंडोस्पर्म कैसा होता है ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए 28 का कौन सा हो जाएगा आपके अनुसार? तो ये कैसे होते हैं आपके? हैप्लाइड होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? हैप्लाइड, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। 28 का ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा। कैसे होते हैं आपके? हैप्लाइड होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 29, ठीक है। हैप्लाइड को कहते हैं अगुणित, क्या कहते हैं? अगुणित, ठीक है, यानी कि एन फॉर्म में रहते हैं, ठीक है। 29, किस जिम्नोस्पर्म में बीजांड पत्र शल्क पाए जाते हैं? बीजांड पत्र शल्क किसमें पाए जाते हैं? साइकस एसपी में पाए जाते हैं, पाइनस एसपी में पाए जाते हैं, या इफेड्रा एसपी में, या आपका मार्सिलिया एसपी में। कोई एक ऐसा है जिनमें क्या पाया जाता है? शल्क पत्र उसके बीजांड में पाए जाते हैं किसी एक जिम्नोस्पर्म के। तो आंसर कीजिए 29 का आपका क्या हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये आपका क्या है? पाइनस। क्या है? पाइनस आपका एक जिम्नोस्पर्म है। पाइनस क्या है आपका? जिम्नोस्पर्म है, ठीक है, जिसमें क्या पाए जाते हैं? बीजांड शल्क पत्र पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं? बीजांड शल्क पत्र आपके पाए जाते हैं। नेक्स्ट, इफेड्रा की बाई स्पोरेंजिएट शंकु वाली प्रजाति है। तो इफेड्रा की बाई स्पोरेंजिएट शंकु वाली प्रजाति कौन सी है ये आपको बताना है। क्या इफेड्रा मोनोफिलिया है, फिला है, या इफेड्रा आपका फोलिएटा है, या इफेड्रा आपका इंटरमीडिया है, या इफेड्रा आपका क्या है जिरार्डियाना, G E R A R D I A N A, ठीक है, जिरार्डियाना। तो इनमें से कोई एक ऐसी प्रजाति है जो क्या है आपका बाई स्पोरेंजिएट शंकु रखती है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर क्या हो जाएगा फोलिएटा, ठीक है, बी, ठीक है, बी आपका सही आंसर हो जाएगा फोलिएटा, ठीक है। इफेड्रा फोलिएटा एक ऐसी प्रजाति है इफेड्रा की जिसमें बाई स्पोरेंजिएट शंकु आपके पाए जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कह रहा नर तथा मादा पुष्प पाए जाते हैं किसमें? नर तथा मादा पुष्प पाए जाते हैं साइकस एसपी में पाए जाते हैं, या पाइनस एसपी में पाए जाते हैं, या इफेड्रा एसपी में, या आपके एंजियोस्पर्म में पाए जाते हैं, ठीक है। तो नर और मादा पुष्प इनमें से किसमें पाए जाते हैं आपको आंसर करना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए थर्टी वन का, ठीक है, थर्टी वन का आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो ये जो दोनों प्रकार के आपके पुष्प पाए जाते हैं वो आपके इफेड्रा एसपी में पाए जाते हैं, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सा, ठीक है। तो इफेड्रा एसपी आपका क्या है जिम्नोस्पर्म, जिसमें आपके क्या पाए जाते हैं नर तथा पुष्प दोनों प्रकार के जो है पुष्प पाए जाते हैं, नर और मादा, ठीक है, फीमेल और मेल आपके फ्लावर इसमें पाए जाते हैं, ठीक है, फीमेल और आपके मेल फ्लावर किसमें पाए जाते हैं इफेड्रा एसपी में। थर्टी टू कह रहा है इफेड्रिन प्राप्त होती है, इफेड्रिन आपको कहाँ से मिलती है? साइकस से मिलती है, पाइनस से मिलती है, इफेड्रा या गिंको। तो इनमें से ये बताना है कि इफेड्रिन हमें कहाँ से प्राप्त होती है। थर्टी टू का आंसर क्या हो जाएगा करिए, ठीक है, इफेड्रिन कहाँ से? इफेड्रा से, ठीक है, इफेड्रा से क्या मिलता है इफेड्रिन मिलता है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका सा हो जाएगा, ठीक है। थर्टी टू का आंसर क्या हो जाएगा सा, ठीक है, जो कि हमें इफेड्रा से प्राप्त होता है क्या इफेड्रिन, ठीक है। थर्टी थ्री जाइलम वाहिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है, क्या आपकी जाइलम वेसल्स किस में पाई जाती हैं? क्या साइकस में पाई जाती हैं, राइनिया में पाई जाती हैं, पाइनस में पाई जाती हैं, या इफेड्रा में पाई जाती हैं, ठीक है, कौन सी जाइलम वेसल्स किस में पाई जाती हैं ये आपको बताना है। थर्टी थ्री का आंसर कीजिए कौन सा हो जाएगा आवा सादा में से, ठीक है, चलिए आंसर कीजिए। तो जाइलम वाहिकाओं की अगर हम वाहिकाओं की बात करें तो ये किस में पाई जाती हैं आपकी इफेड्रा में, ठीक है, इफेड्रा में आपकी जाइलम जो है वाहिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा दा, ठीक है, इफेड्रा, ठीक है, जाइलम वाहिकाएं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर कह रहा है इनमें से किसको चीड़ का वृक्ष कहते हैं? इनमें से किसको चीड़ का वृक्ष कहते हैं? क्या साइकस को कहते हैं, या पाइनस को कहते हैं, या इफेड्रा को कहते हैं, या जिनेटम को कहते हैं? तो इनमें से चीड़ के वृक्ष नाम से भी कोई जाना जाता है वो आपको बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का क्या हो जाएगा। चलिए।
पाइनस, क्या हो जाएगा? पाइनस को हम चीड़ का वृक्ष भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? चीड़ का वृक्ष भी कहते हैं। किसको? पाइनस को। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? बी हो जाएगा, ठीक है, पाइनस। कह रहा है पर लगे पराग कण पाए जाते हैं, ठीक है, कैसे? पर लगे, यानी कि जिन पे कैसे होते हैं, छोटे छोटे पर टाइप लगे होते हैं, संरचनाएं निकली होती हैं, तो उन्हीं को कहते हैं पर, ठीक है। और ये क्या आपका पराग कण, ठीक है, तो ये कह रहा है पराग कण किसमें पाए जाते हैं? साइकस में पाए जाते हैं, पाइनस में पाए जाते हैं, राइनिया में या इफेड्रा में, ठीक है। कोई एक ऐसा है जिनमें परागकण पाए जाते हैं, लेकिन कैसे? पर लगे, ठीक है, यानी कि पर जैसी संरचनाएं होती हैं उनमें, तो वो किसमें आपके ऐसे परागकण पाए जाते हैं? आंसर कीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का, ठीक है, क्या हो जाएगा? आ हो जाएगा, बा हो जाएगा, सा हो जाएगा या दा हो जाएगा, ठीक है। आंसर कीजिए थर्टी फाइव का। पाइनस, ठीक है, क्या है आपका? पाइनस, जिसमें क्या पाए जाते हैं आपके? पर लगे, ठीक है, क्या पाए जाते हैं आपके? पर लगे परागकण पाए जाते हैं, ठीक है। ये क्या है, मान लो परागकण है, इसमें कुछ इस तरह की जो है संरचनाएं पाई जाती है, ठीक है। तो पर लगे परागकण पाइनस में आपके पाए जाते हैं। थर्टी सिक्स कह रहा है पाइनस में परागण होता है, क्या होता है आपका? परागण होता है, कैसे होता है? क्या आपका एनिमोफिलस होता है, या आपका हाइड्रोफिलस होता है, या आपका जूफिलस होता है, या आपका एंटोमोफिलस होता है। इनमें से कौन सा है एक सही है वो आपको बताना है, ठीक है। तो पाइनस में परागण किसके द्वारा होता है? थर्टी सिक्स का आप आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा आपका? चलिए एनिमोफिलस, क्या हो जाएगा आपका? एनिमोफिलस, ठीक है, किसमें होता है आपका? पाइनस में एनिमोफिलस प्रकार का आपका परागण होता है। कैसा होता है? एनिमोफिलस प्रकार का परागण आपको देखने को मिल जाएगा किसमें? पाइनस में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, चिलगोजा क्या है? चिलगोजा एक प्रकार का सूखा फल है। क्या है? चिलगोजा एक प्रकार का सूखा फल है। ये प्राप्त किया जाता है किससे? क्या पाइनस रॉक्सबू रॉक्सबर्गाई से प्राप्त किया जाता है, या आपका पाइनस इंसुलैरिस से प्राप्त किया जाता है, या आपका पाइनस जियार्डियाना से प्राप्त किया जाता है, या आपका पाइनस खासिया से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो इनमें से कोई एक ठीक है जिससे हमें क्या मिलता है? चिलगोजा मिलता है, ये बताना है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का। थर्टी सेवन का आंसर क्या हो जाएगा? दा, ठीक है, किससे मिलता है हमें? पाइनस जियार्डियाना, ठीक है, पाइनस जिरार्डियाना से हमें क्या मिलता है? चिलगोजा मिलता है। ये क्या देता है भाई? चिलगोजा देता है, जो एक प्रकार का क्या होता है? सूखा फल होता है, ठीक है, क्या होता है? सूखा फल होता है, ठीक है। थर्टी एट, इनमें से किस पौधे का बीज खाया जाता है? कौन सा पौधा है जिसका हम बीज खाते हैं? क्या साइकस है, पाइनस है, एवीज है या जिनेटम है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा? बीज हम किस पौधे का खाते हैं, ठीक है। चलिए थर्टी एट का आंसर आपका क्या हो जाएगा?
पाइनस। क्या हो जाएगा? पाइनस, ठीक है, जिसे चिलगोजा के नाम से जानते हैं। तो क्या खाते हैं हम? पाइनस का बीज खाते हैं, ठीक है। पाइनस एक प्रकार का क्या है? पौधा है, जिसका हम क्या खाते हैं भाई? बीज खाते हैं। किसके रूप में? चिलगोजा के रूप में, जो कि एक प्रकार का सूखा हुआ आपका फल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कह रहा है इनमें से चिलगोजा किस पौधे का बीज है? चिलगोजा किस पौधे का बीज है? तो आंसर करना है साइकस का है या पाइनस का है या एबीज का है या जिनेटम का है। जैसे अभी हमने देखा था चिलगोजा हमें कहाँ से मिल रहा था भाई? पाइनस से। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, ठीक है। तो चिलगोजा जो है पाइनस पौधे का बीज है, ठीक है, जिसको हम सूखे फल के रूप में खाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, विदलन बहुभ्रूणीयता किसमें पाई जाती है? ठीक है, क्या? विदलन या विखंडन, ठीक है, कौन सी विखंडन प्रकार की बहुभ्रूणीयता किसमें पाई जाती है? क्या इफेड्रा एसपी में पाई जाती है, साइकस एसपी में पाई जाती है, पाइनस एसपी में या नन? तो बताना है जो आपका विदलन बहुभ्रूणीयता है वो किसमें पाई जाती है, ठीक है। तो आंसर कीजिए क्या हो जाएगा फोर्टी का आंसर, ठीक है। चलिए फोर्टी, ठीक है, तो ये भी आपका किसमें पाया जाता है? पाइनस में, ठीक है। किसमें? पाइनस में क्या पाया जाता है आपका? विदलन, ठीक है, क्या पाया जाता है? विदलन बहुभ्रूणीयता। विदलन बहुभ्रूणीयता किसमें पाई जाती है? पाइनस में। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सा हो जाएगा, ठीक है, फोर्टी का। फोर्टी वन, जिम्नोस्पर्म किस महाकल्प में अभिलेखित किए गए थे? जो आपके जिम्नोस्पर्म थे वो कौन से महाकल्प या कौन से काल में इनको अभिकल्पित किया गया था, ठीक है, अभिलेखित किया गया था। तो क्या पेलियोजोइक काल था या आपका टेरियसिक एरिया था, एरा एरा था, या आपका डेवोनियन एरा था, या आपका परमियन एरा था, ठीक है, क्या था? इनमें से कौन सा काल है, ठीक है, एरा को काल कहते हैं, तो इनमें से कौन सा काल था, ठीक है, जिम्नोस्पर्म के बारे में। क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर कीजिए, क्या हो जाएगा 41 का, ठीक। तो वह काल था आपका पैलियोजोइक, ठीक है, क्या था आपका? पैलियोजोइक। जिम्नोस्पर्म के बारे में बात कर रहा है, ठीक है, किसके बारे में बात कर रहा है? जिम्नोस्पर्म के बारे में बात करें तो क्या हो जाएगा आपका? पैलियोजोइक हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है? 42 कह रहा है रेजिन कैनाल्स पाई जाती हैं। रेजिन कैनाल्स किसमें पाई जाती हैं? क्या साइकस पत्रक में पाई जाती हैं, इफेड्रा के तने में पाई जाती हैं, पाइनस नीडल में पाई जाती हैं, या सिलेजिनेला की जड़ में पाई जाती हैं? कौन आपकी? रेजिन कैनाल्स, ठीक है। आंसर कीजिए 42 का क्या हो जाएगा, ठीक, 42 क्या हो जाएगा आपका? ये भी आपकी पाइनस की नीडल में पाई जाती हैं, ठीक है, क्या? पाइनस की नीडल में। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? सा, ठीक है। तो रेजिन कैनाल्स आपकी कहाँ पाई जाती हैं? पाइनस की नीडल्स में, ठीक है, पाइनस की नीडल्स में।
ठीक, इस तरह की जो है अपनी संरचनाएं होती हैं कुछ इस तरह की सुई के समान, उन्हीं को कहते हैं नीडल, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 43, रेजिन और टर्पेंटाइन यानी कि तारपीन का तेल किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? तो रेजिन हमें कहाँ से मिलता है और टर्पेंटाइन जिसे तारपीन का तेल कहते हैं ये हमें कौन से पौधे से मिलती है ये बताना है। क्या एबिस से मिलता है, पाइनस से मिलता है, साइकस से मिलता है या जिनेटम से मिलता है, ठीक है। तो आंसर कीजिए 43 का आंसर आपके अनुसार क्या होगा, चलिए आंसर कीजिए। हो गया, तो इसका आंसर अगर आपने बी लगाया है पाइनस, ठीक है, क्या लगाया है पाइनस, तो ठीक लगाया, ठीक है। पाइनस से हमें क्या मिलता है, रेजिन, ठीक है, क्या मिलता है आपको, रेजिन मिलेगा, और इसी से आपको तारपीन का तेल भी मिलेगा, तारपीन का तेल भी मिलेगा, ठीक है। क्या मिलेगा, रेजिन और तारपीन का तेल कहाँ से मिलेगा, पाइनस से मिलेगा, ठीक है, किससे मिलेगा, पाइनस से। तो इस तरह से कुछ यूनिट आपके थर्ड में कितने थे, 43 क्वेश्चन थे, ठीक है। थर्ड यूनिट में कुल कितने क्वेश्चन थे आपके, 43, ठीक, जिनको हमने डिस्कस कर लिया। उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा, एक दो बार और देख लेना, ठीक है, सब आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video. इसके बाद हम अगले वीडियो में दोबारा से जो आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, सभी परीक्षाएं आपकी ऑब्जेक्टिव मोड में हो रही हैं, ठीक है, सभी आपकी जो परीक्षाएं हैं वो ऑब्जेक्टिव मोड में हो रही हैं, ठीक है, ठीक है, यानी कि सभी आपके जो भी जो प्रश्न आएंगे वो सभी कैसे होंगे, ऑब्जेक्टिव होंगे, ठीक है, रिटर्न नहीं होगा, ठीक है, सभी कैसे होंगे, ऑब्जेक्टिव। तो इनको पढ़ना आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है, तो इनको सबको आपको अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and share the video.